तो अगर तो इमरान खान की रैली कामयाब हो जाती और इंटरनेट pakistan में उस तरह से सस्पेंड नहीं होता, तो कितना बड़ा एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक ये कहें कि धक्का होता कि जी वो इमरान खान तो बावजूद कि वो जेल में है, बावजूद कि उसकी पार्टी को आपने तोड़ दिया, वो फिर भी मुल्क का सबसे पॉपुलर तरीन लीडर है। ये एक तमाचा था pakistan की एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, अगर वो रैली कामयाब हो जाती। इसलिए ये खबर जो है, सॉरी टू से, ऐसी खबरें जारी करवाई जाती हैं। एक मुल्क जो ये कह रहा हो पिछले तीस साल से कि हमारे यहाँ पर dawoodibrahim नहीं है, उसी मुल्क की एक यूट्यूबर इस्लामाबाद में बैठकर ये बात कहे कि जी उसको जहर दे दिया गया है, तो क्या वो ये नहीं जानती कि इसका दूसरा मतलब ये भी है कि हम कबूल कर रहे हैं कि उसकी pakistan में मौजूदगी है dawoodibrahim की।
एब्सोल्युटली।
pakistan के अंदर आर्मी, साबिक आर्मी चीफ की जो ग्रैंड डॉटर हैं खदीजा शाह, उनको नहीं बख्शा गया है जी, वो पिछले कुछ महीनों से जेल में हैं। और ऐसे टाइम पर एक खबर कोई एक खातून लीक कर दें कि जी इमरान ये तो dawoodibrahim को मार दिया गया है और ये है वो है, ऐसी खबरें नहीं हो जाती हैं, उसको गायब कर लिया जाएगा, रातों रात उठा लिया जाएगा। और मैं ये यूं ही नहीं कह रहा हूं, pakistan पर चौबीस घंटे मैं देखता हूं कि उस मुल्क में क्या हो रहा है, वहां के अंग्रेजी अखबारों को, उर्दू अखबारों को पढ़ता हूं और सेंसेशनलिज्म की मैंने कभी जिंदगी में कोई बात रखी ही नहीं।
जी।
एक ट्रैक रिकॉर्ड भी होता है, वायरल होना, पॉपुलर होना हर कोई चाहता है, लेकिन ये हथकंडे ठीक नहीं है। अच्छा, ये हु, ये हुआ कैसे, मैं थोड़ा सा ये और बता दूं।
जी।
दो लोग मुलव्वज़ हैं जी इसमें, आप जाएं डिटेल्स चेक करें, मेरी हर एक बात को आप जो है ना फैक्ट बेस्ड आप चेक करने की कोशिश करें। ArzooKazmi बात करती हैं, एक india के जर्नलिस्ट हैं, नाम निहाद rohitsharma उनका नाम है। rohitsharma ने ये स्टोरी सबसे पहले ब्रेक करी, लेकिन बदकिस्मती ये है कि ArzooKazmi सारे नंबर ले गई। rohitsharma ने अपने यूट्यूब चैनल पर जाकर ये बात सबसे पहले कही।
सही बात है।
ArzooKazmi ने उसके तीन घंटे बाद एक वीडियो बनाया। अच्छा, rohitsharma ये कहते हैं, और आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं, दो लाख अस्सी हजार के करीब लोगों ने देखा है। कहते हैं कि मेरे एक बहुत ही बहुत ही रिलायबल सोर्स, मेरे बहुत ही जिनके ऊपर मैं यकीन करता हूं, उन्होंने मुझे ये खबर दी है, उनकी खबर कभी गलत होती नहीं।
हुँ।
तो फिर कुछ ही घंटों बाद ये खबर आरज़ू भी दे देती हैं। हुआ क्या, ArzooKazmi ने फोन किया होगा rohitsharma को और कहा तुम्हें पता है इस तरह से हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है।
हुँ।
उसने कहा ठीक है, उसने कहा मैं तो वीडियो नहीं बना पा रही हूँ अभी, मैं हमारे यहाँ तो इंटरनेट डाउन है, तुम एक काम करो इस खबर को ब्रेक कर दो। उसने उसे ब्रेक कर दिया और आरज़ू ने उसी खबर को बेसिस बना के कि जी सोशल मीडिया के ऊपर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं, dawoodibrahim को जहर दे दिया गया है, आगा खान हॉस्पिटल में लेकर गए हैं, और ये खबर फिर आग की तरह फैल गई। इससे हुआ क्या, इमरान खान की जो आवाज़ थी उनकी, वो चाहे आप उनकी सियासत से एग्री करें ना करें, वो एक अलग बहस है, मगर इसमें कोई शक नहीं कि वो आज मुल्क का पॉपुलर तरीन लीडर है।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, अभी जो dawoodibrahim की खबर pakistan से लीक हुई कि उसको किसी ने जहर दे दिया गया, वो हॉस्पिटलाइज्ड है और शायद उसकी डेड बॉडी को भी शिफ्ट किया जा रहा है क्योंकि उसकी डेथ हो चुकी है। ऐसा पिछले दो दिन तीन दिनों से बाज़ार गर्म था। india में ख़ास करके इस बात को लेके बहुत से यूट्यूबर्स ने वीडियो बनाई और pakistan में इस बात को लेके सन्नाटा था। india में जो सबसे पहले खबर ब्रेक करी, यहाँ पे rohitsharma थे, उन्होंने खबर ब्रेक करी। उन्होंने कहा कि ये मेरे रिलायबल सोर्सेज हैं जिससे मुझे मालूम हुआ है कि ये बात हो गई है, dawood को किसी ने जहर दे दिया है। परंतु ये बात को तीन घंटे बाद तकरीबन ArzooKazmi है, उन्होंने ब्रेक किया कि जी dawood के साथ ऐसी ऐसी घटना घटी है और उसको जहर दे दिया गया है, यह सब सोर्सेज बता रहे हैं, ये खबरों की अभी तक पुष्टि नहीं हुई है। पर इसी दौरान pakistan में बिजली संकट पैदा हुआ, pakistan में लाइट बंद कर दी गई, pakistan में इंटरनेट बंद कर दिया गया, pakistan में ट्विटर अकाउंट्स और social media Google account slow down कर दिए गए। तो इस बात को और तूल मिल गया कि शायद dawood की खबर छुपाने के लिए ऐसा कुछ किया जा रहा है। तो इस बात को लेकर तरह तरह की खबरें india से भी pakistan से भी आने लगी। इसी बात में ArvindSaharan जी हैं जो अक्सर pakistan में के मैटर के ऊपर ज़्यादा खबरें करते हैं और वो भारत से हैं लेकिन इस समय भारत में नहीं रहते, विदेश में कहीं रहते हैं वो। दोस्तों, अरविंद जी AMBERZAIDI जब जदी के, शायद मैं नाम गलत कर रहा हूँ तो माफ़ करना मैडम मुझे, के शो में बात कर रहे थे, उनको इस बात को लेके बहुत हुआ कि यार कि ये खबर कैसे लीक आउट कर दी गई, इतनी बड़ी घटना को ArzooKazmi कैसे लीक आउट कर सकती हैं, क्योंकि वो pakistan में रह रही हैं, pakistan के अंदर मीडिया को इतनी आज़ादी नहीं है कि वहाँ की एजेंसियाँ इतना छूट दे दें कि इतनी इतनी बड़ी खबर को वो लीक आउट कर दें, जबकि ये खबर के पीछे उनका तर्क था कि pakistan तो हमेशा ये कहता रहा कि dawood उनके पास नहीं है। अगर ये बात सच निकलती है या खबर लीक आउट हुई है तो ये सबसे बड़ा देश के ऊपर तोहमत लगेगी कि आप हमेशा झूठ बोलते रहे हैं लेकिन dawood तो आपके पास था। तो उनको इस, इस बात को शंका है कि कहीं ना कहीं एजेंसियों के साथ इन्वॉल्वमेंट के बिना ये काम नहीं हो सकता। एजेंसियां इनसे ये काम करवाती हैं। शायद ये इमरान खान की जो वर्चुअल रैली होने जा रही थी उसको ध्यान भटकाने के लिए उनसे ये खबर लीक आउट कराई गई है। तो इस बात को लेकर दोस्तों उनको उन्होंने जो कमेंट किए हैं वो दो तरफ जाते हैं। एक तो वो pakistan के साथ उनको शायद इस बात को लग रहा है कि dawood की खबर कैसे लीक आउट हो गई, दूसरे वो इमरान खान की रैली को कर के उसको छुपाने के लिए ऐसा किया गया। और india में जबकि ये खबर बननी थी कि इमरान खान की रैली हुई, ऐसा हुआ वैसा हुआ, वो छोड़ के एक फेक खबर के पीछे लग गया गया।
तो दोस्तों इस बात को लेके rohitsharma ने भी वो किया कि मैं अपनी खबर पे स्टैंड लेता हूँ, मेरी खबर बिल्कुल सही है, मेरे सोर्सेज ने मेरे को बिल्कुल सही खबर दी है। तो इसमें शायद पहले भी ArzooKazmi पर इल्ज़ाम लगते रहे कि उसको आईएसआई का एजेंट कहते रहे हैं, और rohitsharma पर इल्ज़ाम कई बार लगे हैं कि वो किराया का एजेंट है, तभी वो ऐसी ऐसी खबरें ब्रेकआउट करते रहते हैं, वो खबर इनके पास इन्फॉर्मेशन सबसे पहले तभी पहुंच पाती है। तो दोस्तों अभी मैं आपको दोनों की बातें सुनाऊंगा, उसके बाद आप ही अंदाज़ा लगाइएगा कौन कितना सही कह रहा है। सुनते हैं आगे अरविंद जी क्या कह रहे हैं।
शख्स ने कहा है, इसने कहा है, उसने कहा है। रजत शर्मा साहब इतने बड़े जर्नलिस्ट हैं देश के, उनका प्रोग्राम देख लें आप कल रात का जाके, उन्होंने बेस किसको बनाया इस पूरी स्टोरी के ऊपर? उन्होंने कमर चीमा, ArzooKazmi, आलिया शाह, तीनों को, जो कि हमारे साथी यूट्यूबर्स का आप कह लें, क्योंकि हमारे प्रोग्राम से के जो मेहमान होते हैं वो मिलते जुलते होते हैं थोड़े बहुत, उन्हीं लोगों को बेस बनाया और उन्होंने पूरी स्टोरी इसके ऊपर कर दी। अब रहा सवाल कि जिस शख्स के ऊपर rohitsharma को मैं सबसे पहले उन जो है इस बात के लिए जिम्मेदार मानता हूं, उन्होंने व्हाट्सएप पर लिखा है, नहीं सॉरी ट्विटर पर लिखा है उन्होंने कि जी मुझे बड़ी धमकियां मिल रही हैं, मेरा फोन हाईजैक हो गया है, मेरा व्हाट्सएप हाईजैक करने की कोशिश की गई है, मेरा ट्विटर, मेरा यूट्यूब, सब कुछ हाईजैक करने की कोशिश हो रही है। भाई मेरा तो किसी ने कोशिश नहीं की आज तक, मैं सच्ची बात बताऊं आपको। व्हाट्सएप हाईजैक करना तो दूर, मैं खुद pakistan गया तो मुझे भी किसी ने हाईजैक करने की कोशिश नहीं की, व्हाट्सएप तो दूर की बात है। और आगे भी जाऊंगा कभी अगर गया तो भी कोई नहीं करेगा, क्योंकि मेरे पास ऐसी कोई खबर होती ही नहीं है।
आज सारे दिन छाई रही dawoodibrahim की खबर, और खबर के साथ मेरे पास सुबह सुबह फोन आए, बहुत सारे, कुछ फोन ऐसे भी आए कि आपको ये खबर कहां से मिली, पता नहीं, हैक करके, फोन हैक करके पूछा गया। मेरे ट्विटर अकाउंट को कहीं पेरू से खोलने की कोशिश की गई, उसके लिए मेल आई। मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी खोलने की कोशिश की गई, मेरे अ, ये टेलीग्राम अकाउंट को खोलने की कोशिश की गई, हैक करने की कोशिश की गई। साथ में मेरे व्हाट्सएप को भी हैक करने की, हर जगह मैसेजेस आ रहे थे कि आपके अकाउंट को खोलने की कोशिश की जा रही है। ये कौन कर रहा था मुझे नहीं पता है, लेकिन मैंने इसकी कंप्लेंट जरूर की है और साथ में फोन भी आया कि आप हमें बताइए। मैंने अपने सोर्स तो डिस्क्लोज मैंने नहीं किया, लेकिन मेरे को धमकियां भी आ रही थी, मैंने उसकी कंप्लेंट की है। ये पूरा गेम क्या है? dawoodibrahim की खबर इतनी सेंसिटिव क्यों होती है और क्या dawoodibrahim मर चुका है, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ है सुमित जैन, थोड़ी देर में ArzooKazmi हमारे साथ ज्वाइन करेंगी। पहले पहले मैं सुमित जैन साहब से पूछता हूं, सुमित जैन साहब, क्या पोजीशन, क्या खबर है? खबर ये पता लग रही है कि कौन सा आगा खान हॉस्पिटल में तीन चार, अ, गाड़ियां गई हैं, उसमें से बिठा करके उसकी बॉडी निकाली जाएगी। क्या ऐसा भी कुछ है? मेरे पास तो ऐसी कोई खबर नहीं आई। सबसे पहले तो ये खबर मैं नहीं दी थी।
रोहित भाई, पहली बात है सलाम आपको कि भाई आज कोई नमस्ते कुछ नहीं है, आपको जो है दाद देता हूं मैं कि सबसे पहले खबर आपने ही ये शुरू करी थी कि dawood को मार दिया गया है या उसको जहर दे दिया गया है, और उसके बाद जो सो कॉल्ड एनालिस्ट है भारत के वो कूद गए और उसके बाद वो स्टोरी you know बढ़ती गई बढ़ती गई, अब यहाँ तक आ गई है कि ये उसके घर तक पहुंच गए हैं, उसके घर में भी कई लोगों को मार दिया इन्होंने, जो सो कॉल्ड फेंकू हमारे जर्नलिस्ट हैं उनकी तरह द्वारा। ऐसी ऐसी सेंसेशनल न्यूज क्रिएट की जा रही है कि कुछ कहने की बात नहीं है। जबकि मुझे ऐसा लगता है कि इसके पीछे कोई भी सच्चाई नहीं है। अगर dawood या उसकी फैमिली को किसी को भी कुछ किया होता, there will be something coming out. ये सिर्फ इंडियन मीडिया में ही इतना सेंसेशंस क्रिएट किया जा रहा है। बट मुझे एक बात की खुशी है कि raw एजेंट और आईएसआई एजेंट इकट्ठे मिलकर इसके ऊपर काम कर रहे हैं। देखिए, raw जो आईएसआई की एजेंट है वो ज्वाइन करने वाली है, raw एजेंट सामने बैठा है, और दोनों ने ही आपने स्टोरी शुरू करी raw की और आईएसआई ने कंफर्म कर दी कि यस हमने मिलकर ये काम किया है। तो कहीं ना कहीं raw और आईएसआई इकट्ठे हो गए और इन्होंने ही ये काम कर दिया।
आप अगर इतने बड़े इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं तो फिर आपको अपनी स्टोरी को बैक करना होता है विद एविडेंस, वरना वो कहते हैं ना, once a liar always a liar. फिर आप एक दफा जब आपकी साख पे कोई बदनुमा दाग लग जाए तो उसको धोते धोते जिंदगी बीत जाती है। अब ये साहब, आप पिछले साल, एक साल पहले की मैं आपको यहाँ पे चाहें तो स्क्रीन पे दिखा सकता हूँ रिपोर्टिंग जो इन्होंने की थी।
जी।
अब वो उसमें ये जी शी जिनपिंग का इन्होंने कू कर दिया था एक साल पहले कि वो हाउस अरेस्ट हो गए हैं, ये है वो है। और ये देख लें आप, इसका सबूत है जी, मैं अगर आपको यहाँ दिखा सकूं, आप इसको बाद में जूम करके देखिएगा इस वीडियो को, वो हाईजैक हो गए थे।
जी।
दूसरा ये है कि अब आप ये देखें, मतलब मसाला खबरें देनी है, ना सर है ना पैर है, इसीलिए शायद इनके व्यूज 5000, 6000, 10,000 यूं होते हैं और फिर अचानक ही एक दिन रात 2-3 लाख में चले जाते हैं। अब आप ये देखिए कि india की जो ऑडियंस है ये उनकी इंटेलिजेंस का मजाक उड़ाते हैं। प्रोग्राम देखिए आप, ठीक है। अब आपको अगर मैं पास लाके दिखाऊं तो देखिएगा आप, आसिम मुनीर, ऋचा चड्ढा और जाकिर नायक, अब इसमें तीनों ही आ गए हैं और सबको केटर करते हैं, किसी को खाली हाथ नहीं जाने देते।
जी, जी, जी।
थोड़ा सा ग्लैमर भी है उनकी रिपोर्टिंग में, और उसमें आस-, पाकिस्तानी एंगल भी ले आओ भाई, एक फैंटम भी बना दो किसी ना किसी को, तो आसिम मुनीर को ले लो। अच्छा, कोई मजहबी तड़का भी लगाना है, जैसे इमरान खान इस्लामिक टच देते हैं कभी कभार, उनको कहा था ना किसी ने, वो जा रहे थे जब इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के लिए, तो कहा जी आप थोड़ा सा इस्लामिक टच दे दें, इन्होंने जाकिर नाइक को भी लेके आ गए। मतलब आप सोचें जरा, एक प्रोग्राम है 22-23 मिनट का, उसमें ऋचा चड्ढा भी है, उसमें आसिम मुनीर भी हैं, ज़ाकिर नाइक भी हैं।
तो इसका मतलब ये है कि हमारे जैसे लोगों को अभी बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है।
ये ये तो लेवल है हमारे लोगों की जर्नलिज्म का, उनकी सोच का। मैं इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि मैं किसी खातून की इस तरह से तस्वीर लगाकर और उस पर मैं कोई रिपोर्टिंग भी करूं, क्या बात करूंगा उस पे। तो एक तो मैं सिरे से खारिज करता हूं, ये FakeNews है इन लोगों की, ये जानबूझकर इस तरह की खबरें चलाते हैं लाइमलाइट में आने के लिए। ये जो साहब है ArzooKazmi ने तो जो किया, उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी ने उनको कहा कि बीबी तुम चढ़ जाओ इस खबर के ऊपर, तो उन्होंने वो चढ़ गई। लेकिन rohitsharma साहब तो एक इंडियन है, उनको चाहिए था कि वो थोड़ा सा इस पे या तो अपने अब कल को अगर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी है उनको पकड़ती है कि बताओ अब तुम बरखुरदार, अब तब तक तो तुम्हारा कोई व्हाट्सएप हैक करने की कोशिश कर रहा था ये वो, अब तुम आ जाओ यहाँ पे, तुम हाजिरी लगाओ और तुम बताओ क्या सोर्स है। और वहां पर उन्होंने चार थप्पड़ मार के छोड़ना है फिर कि आइंदा ये काम मत करना। सच्ची बात है, ठीक है, आइंदा आइंदा ये काम मत करना। तो एक तो ये फेक किस्म की रिपोर्टिंग करते हैं। dawoodibrahim तक जिनकी सोच होती है, जिनके ऊपर जिनके लिंक्स होते हैं, जिनके वहां पे बंदे बैठाए होते हैं जो उनको लाइव बता रहे होते हैं कि अब उसको दो गोलियां दी गई हैं, ArzooKazmi बता रही थी पहले तो उनको खीर खिलाई गई, फिर उन्होंने कहा कि नहीं नहीं खीर के अंदर दो गोलियां थी जहर की, उन्होंने कहा कि नहीं सर्दी बहुत ज्यादा है इसलिए खीर नहीं खाऊंगा, जैसे वहीं बैठी थी उसी के ड्राइंग रूम में, ये उनका वीडियो है अभी कुछ घंटे पहले का। फिर कहा कि नहीं मुझे मेरा कॉफी पीने का मन हो रहा है, तो कॉफी के अंदर फिर दो जहर की गोलियां दी गई। अब आप अंदाजा करें इस लेवल की रिपोर्टिंग हो रही है।
मैं भी कॉफ़ी पी रही हूँ अभी।
तो ये है
अच्छा, आपके पास लेटेस्ट न्यूज क्या है बताओ पहले।
अगर लेटेस्ट न्यूज क्या है?
dawood की
अभी
हम हमारे पास
dawood की बॉडी कहाँ पहुंची अभी तक?
तक अभी तक अरे
2549 people live with us, please continue.
अभी अभी तो पता नहीं उसकी बॉडी कहाँ तक पहुंची। हाँ, ये ज़रूर है कि 1-2 घंटे में हो सकता है कि कुछ पता लगे कि कुछ हुआ भी है। मैं तो क-, कसम से मन्नत मांग रही हूँ कि उठ ही गया हो तो अच्छा है, कम से कम हमारी खबर तो सच्ची हो जाएगी ना, वरना तो बस गए लोग कहेंगे ऐसे ही फेंकू है ये लोग। लेकिन
आपको <laughs> आपको raw एजेंट ऐसे ही नहीं बोलते, आपके लक्षण भी खराब है, खुद को raw एजेंट प्रूव करने में लगी रहती है सुबह शाम।
मैं तो, मैं तो कब से दुआ कर रही हूँ कि ऊपर वाले से कि इसको उठा ले, इसको उठा ले, इसको उठा ले, ताकि ना ये कम से कम ये खबर अगर सॉलिड पड़ गई ना तो बस सिक्सर
बस
आपके
होगा, बाउंड्री से
आपसे
चक्कर में
बाहर।
आ, लेकिन फिर तो rohitsharma जो है नंबर वन रिपोर्टर बन जाएंगे india के।
हम्म,
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। बल्कि सुबह भी मैं किसी को बता रही थी तो <laughs> मैंने किसी को कहा कि मैंने पहले, अ, सोशल मीडिया पे देखी है न्यूज़, उसके बाद मैंने रोहित का वीडियो देखा और फिर मुझे लगा कि हाँ ऐसा कुछ हुआ है, और फिर मैंने और
आपको अब तक शक था? हम्म।
हम्म।
मतलब सोशल मीडिया पे चे-, चेक किया तो उन्होंने कहा इस किस्म की खबरें रोहित ही देता है, तो वो <laughs>
किसने बोला? Who said that? I want to know his name.
Who said? अरे देखो।
नहीं बताऊँगी, नहीं बताऊँगी नाम, नाम नहीं बताऊँगी। सर को पता है लेकिन नहीं बोलिएगा प्लीज़।
हुँ।
तो मैंने ना तो मैंने कहा कि यार उन्होंने मैंने कहा यार ऐसे थोड़ी मतलब ऐसे कैसे आपने बोल दिया कि मतलब इस किस्म की खबरें यही देता है।
मुझे पता है मुझे पता है। हुँ।
तो मैं अब वो कह रहे हैं वो तो इससे पहले भी 4-5 बार मर चुका है, ठीक है?
हुँ।
र वो ये dawoodibrahim को कहा इससे पहले भी 4-5 बार न्यूज़ आई है उसकी ना। मैंने कहा चलो अ अ अ, इस
पर चलो आरज़ू जी
हुँ।
बार ही फाइनली मरेगा।
let's let's take it in the other way round. जो जो आपकी आपके पास जो आपका सबसे बड़ा सीईओ था ओसामा बिन लादेन, जिसके लिए
हुँ।
हुँ।
प्रधानमंत्री तक ने आँसू बहाए थे, तो वो जो आपके पास मिला उसको पहले भी आपने आप ही की आर्मी ने 4-5 बार डिक्लेयर किया कि ये मर चुका है, लेकिन उसे प्रोटेक्शन देते रहे आपकी कंट्री में। क्या ऐसा नहीं हो सकता अभी dawood के साथ भी ऐसे कर रहे हो?
अ, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है और देखिए अगर किसी ने ज़हर दे दिया है, ठीक है? फ़र्ज़ करें ज़हर दे दिया है, ठीक है? तो हमारे यहाँ तो अगर कोई ऐसे ऑन ड्यूटी मर जाए ना मतलब ड्यूटी तो कर ही रहा था ना कुछ ना कुछ।
ड्यूटी <laughs> ऑन ड्यूटी
<laughs>
आईएसआई की आईएसआई की ड्यूटी थी।
ये सही है। पेरोल पे हाँ, अच्छा ठीक है ठीक है। आगे आगे प्लीज़ प्लीज़ कंटिन्यू।
नहीं, नहीं बात कर। यार ऑन ड्यूटी देखो जो जो भी उसकी ब ड्यूटीज़ थी वो कुछ तो अपनी ड्यूटी परफ़ॉर्म कर ही रहा होगा ना, जो भी काम दिया गया होगा।
हाँ। हुँ। करो।
अगर हमारे कोई ऑन ड्यूटी मर जाए तो हम उसे शहीद कहते हैं और शहीद कभी मरते नहीं हैं।
हुँ, हुँ।
तो अगर वो मरा ही नहीं तो हम कैसे मान जाएँ कि वो मर गया है, ठीक है?
हुँ।
तो हम उसे वरना तो अ, पता लग ही जाता ना, लेकिन फ़िलहाल मुझे नहीं लगता कि ब pakistan से कोई भी इस बात बात को एक्नॉलेज करेगा या फिर हम ये करेंगे कि हम शिप के ज़रिए जो है ना उसकी बॉडी को भेज देंगे किसी और कंट्री में और वहाँ से निकाल के लेकर आएँगे कि जी असल में ये यहाँ पे छोले-भटूरे खा रहा था, छुप के गया था खाने के लिए।
हुँ। हुँ।
इसीलिए पैसे नहीं दिए तो छोले-भटूरे वाले ने मार दिया, पैसे ना मिलने की वज़ह से।
तो रोहित भाई देख लो, हमारी फिर खब-, जो खबर है बिल्कुल सही है। इसको आज रात ट्रांसफर किया जा रहा है किसी और कंट्री में, ताकि आरजू जी की जो बात है कि भाई वो karachi में पकड़ा गया, उसे हॉस्पिटल भेजा गया, ये सारी बातें कंफर्म ना हो सके और नाक कंट्री की बचाने के लिए आरजू जी की नाक कटानी बहुत जरूरी है अभी।
अरे! मैंने कौन-सा दा मैंने तो बोला अपनी वीडियो में कि भाई कन्फर्म न्यूज़ नहीं है, मतलब ये कि मुझे ऐसा मतलब पता लगा है लेकिन अभी तक कन्फर्म नहीं है। तो आप लोग तो खामख़ा ही अच्छा भला इंसान बेचारा, कितनी बड़ी-बड़ी कंपनीज़ है उसकी पता है? अफ्रीका में, india में, pakistan में, दुबई में इतना बिज़नेस छोड़ के कोई मरता है भला? सोचो ज़रा।
हुँ, सही बात है। ये बात सही है।
पत्थर इसलिए मारते हैं। मन में मेरे ये चल रहा था, बीबी पहाड़ों पे पानी किसने रोका है? उसने आना है समतल जमीन पर, कश्मीरी पानी का अचार डालेंगे क्या? अब आप अंदाजा करें आप, आप अंदाजा करें ये जर्नलिस्ट है और ये इंडियन टीवी चैनलों पर बैठकर बात करती हैं। और मेजर गौरव आर्या साहब, मैं आपसे मुखातिब हूं, कैसे बेवकूफों को, डफर्स को आपने अपने प्रोग्राम में बुला के आप तो इंसल्ट कर रहे हैं इंडिया की जो ऑडियंस है उसकी इंटेलिजेंस की, कि वो इतने बेवकूफ हैं कि आप किसी को पकड़ के, अगर कोई नहीं है तो आप जिस तरह से क्लास लगाते हैं वैसे ही लगाएं, वही बहुत है। क्या जरूरत है ऐसे जाहिलों को बिठाने के सामने? इससे ये होता है ऑडियंस देखते हैं, देखा मेजर साहब ने क्या धोया पाकिस्तानी जर्नलिस्ट को। वो भाई वो जर्नलिस्ट है ही नहीं, उसे पता ही बेचारी को कुछ नहीं है। तो अब आप अंदाजा करें कि ये हम ही ने हमारे क्रिएट किए गए मॉन्स्टर हैं और अब pakistan कहता है यार इन्होंने इसको इतना चढ़ा दिया है तो ठीक है हम भी इनका इस्तेमाल करते हैं।
जी।
इंडिया से उड़ना बिछोना है, इंडिया से सारा पैसा कमाना है, सब कुछ इंडिया से है इनका।
जी।
और बीच-बीच में अपना प्रोपेगेंडा भी ये डालते रहते हैं। कभी किसी इंसान के बारे में पता करना, उसकी पूरी हिस्ट्री आप खंगालें, फिर फिर आपको पता चलेगा।
बिल्कुल। जी।
इनकी जरा माजी की जो ट्वीट्स हैं वो तो देखें। मोदी साहब मोदी साहब को ये एक अजगर बताती हैं और फिर कहती हैं कि एक अजगर ने कश्मीर को लपेट लिया है, दूसरी तस्वीर में दूसरी जो पास वाली तस्वीर है कि अब अजगर जो है कश्मीर को खा गया है, उस गया है।
मैंने देखा है। निकल गया।
अब आप अंदाजा करें कि, और फिर ये कर्नल साहब हैं, हो सकता है मेरे इनके बीच में एक हजार इख्तलाफात हों, किसी भी मौजू पे हो सकते हैं, इन सब माँ बेटे में होते हैं, भाई बहन में होते हैं, किसी में भी हो सकते हैं, लेकिन इनका जो पेशा है वो बड़ा मुकद्दस है हमारे नजदीक। ये जान देते हैं लोग हमारे लिए।
एब्सोल्युटली।
तो ये लोग हमारे लिए जब हम हम सो रहे होते हैं, क्योंकि हमें पता है कि कोई कर्नल दानवीर सरहद पे बैठ वहां पे बैठा है और हमारे लिए हमें हम चैन से सो सकते हैं। तो हमारी फौज के बारे में मोहतरमा क्या फरमाती हैं ये भी आप देख लें जरा, पढ़ के बता देता हूं।
जी। जी।
Pulwama attack and Kashmir situation, innocent people are being killed by Indian armed forces. Take a moment of silence. किस तरह के लोग हो गए हैं हम। कहां तो हम प्राइड लेते हैं इस बात में कि हमारे बंदे सीईओ हैं मल्टीनेशनल कंपनीज में, ऑल ओवर the world. हम जिस मुल्क में जाते हैं, जिस एयरपोर्ट पर लैंड होते हैं, हमारी इज्जत होती है। और एक तरफ हमने जाहिलों की ऐसी फौज खड़ी कर रखी है, ये नेशनल इंटरेस्ट में है हमारे, कोई पूछे। फिर ये आप देखें, और काम क्या आता है मोदी जी को, he is a terrorist, और आप लोगों ने पीएम बना दिया, कमाल है। इस तरह की
आज वो मोदी जी के गुण गाते नहीं थकती भाई।
आज वो तो देखें जी, वो ये आपके उस सवाल का एक तफसीलन जवाब है जो मैंने मैंने दिया है कि इनका इंडिया से पैसा कमाना तो मकसद है ही है, उससे भी बड़ा मकसद ये भी है कि ये धीरे-धीरे हमें खुश करते हैं, वही बातें कहती हैं जो हमारे कानों को अच्छी लगती हैं।
मोदी है तो मुमकिन है। जी।
आज दिवाली है, मुमकिन है शायद मैं दिवाली करना दिवाली विश करना जो है मुझे याद ना रहे, ये नहीं भूलते हैं कभी भी। इनको हर त्योहार याद होता है।
इनफैक्ट मुझे मुझे।
हर त्योहार याद होता है, अगर।
दोस्तों, अगर ये आपको मेरी खबर अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा। तब तक नमस्कार, सलाम वालेकुम, आदाब।